आपको बता दें कि लगभग सात लाख राज्य कर्मचारियों से मान्यता प्राप्त अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ एकीकृत ने आज एक विशेष बात को लेकर इस प्रेस वार्ता का आयोजन किया है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि हर दो वर्ष में इस कार्य समिति के चुनाव होते हैं और इस बार भी आने वाले दो साल के लिए अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ एकीकृत की जो कार्यकारिणी आएगी, जो कार्य समिति आएगी, उसके चुनाव संपन्न होने हैं और उसकी घोषणा की जाएगी। आपको बता दें कि लगातार ये जो कर्मचारी संघ है, कर्मचारियों की जितनी भी अनियमितताएं हैं, सरकार से जो भी इनकी मांगे हैं, उसके हक और हुकूक के लिए लड़ता आया है और इस बार भी इन्होंने एक विशेष निर्णय किया है। क्या वो निर्णय है, जानेंगे इस समय के वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष राजेंद्र राणा जी से। राणा जी, सबसे पहले तो हर दो साल में आपकी जो कार्य समिति बनती है, इस बार भी अगले आने वाले दो साल के लिए कार्य समिति आपकी लगभग तैयार है, उसके लिए आपको शुभकामनाएं। और दो साल से जो आप संघर्ष करते आए हैं कर्मचारियों के हितों के लिए, आने वाले दो साल में इस संघर्ष का रंग और रूप कैसा रहेगा वो बताएं।
जी, पहली बात तो ये कि कार्य समिति अभी प्रारंभिक कोई तैयार नहीं है, क्योंकि पंद्रह तारीख को ही जो है हमारा प्रांतीय अध्यक्ष चुना जाना है और उसमें 123 मतदाता और 123 ही उम्मीदवार हैं, ये मान के चलें। अब वो कितने लोग जो है सेक्रीफाइस करेंगे और कौन नेतृत्व आएगा। हम अगर हाँ, वर्तमान की हमारी जो कार्य समिति है वो पूरी तरह से जो भी नया नेतृत्व आएगा हम उन नेतृत्व के साथ खड़े रहेंगे। और इस बार की हमारी जो रणनीति है वर्तमान, हमने कर्मचारियों की महासंघ ने रणनीति बदली है। सरकार ऐसा सोचती है कि कर्मचारियों के साथ वायदे कर दो चुनाव घोषणा पत्र में, वोट ले लो और उसके बाद कर्मचारी आखिरी साल तक इंतजार करेगा, उनसे कुछ भी वायदे करते रहो। मगर ऐसा इस बार नहीं होगा। राजस्थान के कर्मचारियों ने तय कर दिया हम इस तरह से छले जाते हैं, हम इस तरह से हमारे साथ धोखा होता है, इसलिए हमने तय किया कि इस बार राजस्थान का कर्मचारी, आपने देखा होगा अभी पहला बजट सत्र आया, हमने उससे पहले ही सरकार को हमको बुलाना पड़ा बजट पूर्व संवाद के लिए, पहली बार ऐसा हुआ। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कर्मचारियों का उसमें एक संदेश था। और अब मुख्यमंत्री जी को जब हमने बताया और उन्होंने, मैं मानता हूँ उनके धन्यवाद देता हूँ, उन्होंने कह भी दिया। अब उन्होंने पहले बजट में ये कह दिया कि हमने पुरानी सरकार ने वेतन विसंगति के लिए जो कमेटियां बनाई थी, खेमराज कमेटी, सामंत कमेटी, उनकी रिपोर्ट आ गई और सार्वजनिक नहीं हुई, हम उनकी रिपोर्टों को एक सितंबर से लागू कर देंगे, उन्होंने कहा है। मगर सोचना चाहिए, एक मुख्यमंत्री जब सदन में बोलता है तो लोगों पर भरोसा, लोगों को भरोसा होता है। अब सोचिए जब एक सितंबर से लागू कर देंगे, अब आज बारह सितंबर हो गई, अब तक सरकार ने वो बताया ही नहीं कि हम क्या लागू करने जा रहे हैं। तो इस तरह की एक जुमलेबाजी जो है ना वो ठीक नहीं है। जुमलेबाजी से कर्मचारी परेशान है और हमने तय कर लिया कि अब हम इंतजार नहीं करेंगे सरकार के आखिरी दिन का। जो भी अभी हमारी प्रदेश महासमिति बने, कार्य समिति बनेगी, उसके तुरंत बाद कर्मचारियों की जो हमारी मुख्य मांगें हैं, वेतन विसंगति है, पुरानी पेंशन है, पुरानी पेंशन का इकतालीस हज़ार करोड़ रुपया केंद्र सरकार के पास पड़ा है। अब तो डबल इंजन की सरकार है, तो राजस्थान की सरकार को इकतालीस हज़ार करोड़ रुपया लाना चाहिए।
इसके अलावा हमारे प्रमोशन की बात हो रही है, बार बार कहते हैं हम साल में दो बार प्रमोशन करेंगे, हर बार चीफ सेक्रेटरी और डीओपी सेक्रेटरी की चिट्ठी डाली, कितने क्या क्या मॉनिटरिंग हो रही है क्या? पूरे राजस्थान के अंदर आप देखेंगे शिक्षा विभाग के अंदर पाँच वर्ष से प्रमोशन नहीं हो, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ आपके दो साल का वायदा झूठा है कि नहीं, खोखला है कि नहीं? तो आखिर क्या है? पीएचडी में प्रमोशन नहीं हो रहे, चिकित्सा विभाग में प्रमोशन नहीं हो रहे और लंबित डीपीसियाँ पड़ी हुई हैं और वायदे कुछ और करते हैं। आप कहते हैं कितनी हमने सुन लिया अभी, हम एक निष्पक्ष ट्रांसफ़र पॉलिसी ला रहे हैं, ट्रांसफ़र पॉलिसी ला रहे हैं, कब लाएंगे ट्रांसफ़र पॉलिसी? पिछली सरकार में बनी थी वो और, और शिक्षा विभाग के लिए लाए थे, आज तक वो ड्राफ्ट को लागू नहीं कर पाए, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं जनप्रतिनिधि आड़े आते हैं। हम चाहते हैं जनप्रतिनिधियों की डिजायर मुक्त जो राजनीतिक हस्तक्षेप मुक्त जो है ना ट्रांसफ़र पॉलिसी होनी चाहिए, जिससे वो बहुत बड़ी राशि, पुराने मुख्यमंत्री जी ने माना था कि बहुत बड़ी राशि का भ्रष्टाचार जो ट्रांसफरों की में होता है तो वो रुकना चाहिए। अब वर्तमान सरकार ने भी कहा है ट्रांसफ़र पॉलिसी की बात कर रहे हैं, तो आखिर ट्रांसफ़र पॉलिसी कहीं धरातल पर सरकार लेके आई। इसके अलावा
एक, एक जी। माफ़ कीजिएगा आपको बीच में टोक रहा हूँ, एक अभी कई आईएएस और आरएएस के अभी ट्रांसफ़र जो पेंडिंग चल रहे थे वो भी अभी हुए हैं, तो उसको देखते हुए क्या आपको लगता है कि आप लोगों के भी जो चल रहे हैं बकाया जो चल रहे हैं वो होने चाहिए?
नहीं बकाया आप सोचिए ना, पिछली सरकार में तकरीबन हमारे दो लाख हमारे शिक्षक थे तृतीय श्रेणी, उन्होंने स्थानांतरण के लिए उनके लिए उनसे वो ऑनलाइन उन्होंने आवेदन आवेदन ले लिए और वो पूरा पाँच साल निकाल गई सरकार, वो उनके ट्रांसफ़र नहीं कर पाई है। आप सोचिए एक बॉर्डर एरिया में, एक डेजर्ट एरिया में, बैड क्लाइमेट्स एरिया के अंदर, हिल एरियाज़ में अगर फौजी भी होता है तो केंद्र सरकार भी उसको तीन साल में बदल लेती है। अब हमारे बहुत सारे साथी हैं जो हमारे बॉर्डर एरिया में, बैड क्लाइमेट्स एरिया में सर्विस कर रहे हैं, तो उनको दस दस बारह बारह साल हो गए, उनके स्थानांतरण नहीं कर पा रहे और आप बार बार कहते करें तो ये गलत है। और अब चूँकि प्रशासनिक अधिकारी बदलने हैं तो आज सरकार आगे बदलती है तो प्रशासनिक अधिकारियों के स्थानांतरण हुए हैं, अच्छी बात है। सरकार अन्य जो इच्छुक लोग हैं उनके ट्रांसफ़र करे, बढ़िया बात है, मगर शिक्षकों के लिए और अन्य लोगों के लिए एक निष्पक्ष पॉलिसी की जो ड्राफ्ट है उसको तैयार करें, लागू करें। पुराने कर्मचारी बहुत परेशान हैं, शिक्षक बहुत परेशान हैं, वो होना ही चाहिए। और संविधान निविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण बहुत बड़ा इशू है, वायदे बहुत कर दिए और वर्तमान सरकार से अपेक्षा भी है, पुरानी सरकार ने पूरा नहीं किया, रिजल्ट सामने है। अब वर्तमान सरकार के हम पहले समय से ही, अब राजस्थान का कर्मचारी पहले साल से ही लामबंद है और अपनी मांग को पूरा कराने के लिए, और ज़रूरत पड़ेगी तो महासंघ एकीकृत का जो नवीन नेतृत्व होगा उसके नेतृत्व में कर्मचारी बहुत जल्द सड़कों पर आएगा।
मतलब अब हम ये कह सकते हैं कि पिछली सरकार में जो पैंसठ दिन की जो मंत्रालयिक कर्मचारियों की जो हड़ताल थी, और भी कई कर्मचारियों ने दस दिन बारह दिन, किसी ने कई कई दिनों तक हड़ताल धरने प्रदर्शन किए, वो नहीं देखने को मिलेंगे?
नहीं, सौ परसेंट देखने को मिलेंगे। देखिए, पिछली बार अड़सठ दिन हड़ताल थी मंत्रालय कर्मचारियों की, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है, उनके साथ वायदे कर दिए। चिकित्सा विभाग के आपने देखा होगा नर्सिंग कर्मचारियों ने बहुत बड़ा आंदोलन किया, तीन महीने तक वो धरने पर बैठे रहे और वो बड़ी रैली करके जब हड़ताली घोषणा करी तो सारे एसीएस वगैरह, एसीएस फाइनेंस और एसीएस मेडिकल ने बैठ करके बड़े बड़े वायदे करके, उनका झूठे वायदे करके और उनसे उनका आंदोलन स्थगित कराया। मगर लास्ट मोमेंट तक जब कुछ नहीं दिखा तो वो आमरण अनशन पर आ गए कि आपने वायदा किया है, अब चीफ सेक्रेटरी और एसीएस के लेवल पर अगर कोई वायदा होता है, बहुत बड़ा अधिकारी होता है, तो उसके उसके अगर वचन पर अगर भरोसा नहीं करेंगे तो करना पड़ता है कई बार नेतृत्व को, तो वो नहीं हुआ। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये आंदोलन देखिए संवैधानिक तरीका है, कर्मचारी तो उस संवैधानिक तरीके से ही अपनी आवाज़ उठाएगा। तो ये हड़ताल हो या कर्मचारी आंदोलन हो, धरने हो, प्रदर्शन हो, ये उनका संवैधानिक अधिकार है आवाज़ उठाने का, उसके तहत ही कर्मचारी आगे बढ़ते हैं और अपनी इन मांगों को पूरा कराने के लिए ज़रूरत पड़ेगी तो फिर से ये सब होगा। मगर ये ज़रूरी नहीं है कि आखिरी साल में होगा, ये इस सरकार में पहले भी हो सकता है।
राजेंद्र जी, एक थोड़े दिन पहले एक एक और मामला सामने आया था, एक और कर्मचारी संघ है जिनके गजेंद्र जी शायद अध्यक्ष हैं, तो वो कोई आंदोलन करने जा रहे थे, उन्होंने आंदोलन शुरू भी नहीं किया था और उसी समय कुछ ऐसा कुछ मामला आया कि उनके आंदोलन से पहले रेशमा लगाने की बात सामने आई थी।
जी, मेरी नॉलेज में तो ऐसा कुछ नहीं है कि वो करने जा रहे थे, क्योंकि सार्वजनिक कुछ हुआ नहीं, सब संघों की अपनी अपनी रणनीति होती है।
लेकिन मतलब कुल मिला के बात यह है कि आंदोलन और धरने प्रदर्शन से पहले, क्योंकि रेशमा अधिकतर हमने देखा है कि वो जब कई कई दिन के आंदोलन हो जाते हैं तब लगती है, लेकिन ये जो कदम था अगर ये होता तो क्या उचित होता है?
नहीं, देखिए रेशमा, आप कर्मचारी की कोई आवाज़ है उसको दबाने के लिए अगर आप अपने किसी प्रकार के कानूनी जो आपका पावर है, अधिकार है, उसको प्रयोग करते हैं तो आवाज़ आप दबा सकते हैं। फिर कितने दिन तक आवाज़ दबेगी? पुरानी सरकार ने ही काम करने का प्रयास किया था, हमें पता है उस समय एक आंदोलन चल रहा था और हमें भी कहा गया था कि रेसला लगने वाली है। मेरे नेतृत्व में राजस्थान के तमाम सारे नर्सिंग कर्मचारी हैं, पूरे राज्य के नर्सिंग कर्मचारी आंदोलन कर रहे थे। तो उस समय सरकार ने कहा था कि रेसला लगने वाली है और ये हो रहा है, वो तो डराने का काम है। और पहले भी रेशमाएँ लगी हैं, रेसला कर्मचारी डरता नहीं है। चौंसठ दिन की हड़ताल हुई, आठ लाख कर्मचारियों ने पूरे चौंसठ दिन तक लड़े हम, और उस समय हमको टर्मिनेट किया गया था, मुझे भी टर्मिनेट कर दिया था सरकार ने। टर्मिनेट कर देती है सरकार, सस्पेंड कर देती है, ट्रांसफ़र कर देती है। इन सब चीज़ों से कर्मचारी नेतृत्व तो डरता नहीं है, मगर हाँ सरकार डराने का प्रयास करती आम कर्मचारियों को, कोई कर्मचारी नेतृत्व से पीछे हट जाए कर्मचारी, तो वो ऐसा करने का प्रयास करते हैं। मगर कर्मचारी नेतृत्व जो है बहुत मजबूत नेतृत्व होते हैं और ये ना तो नौकरी से की, की, की सरकार की किसी प्रकार की इन प्रकार की धमकियों से डरते नहीं हैं। और मैं समझता हूँ दमनात्मक कार्रवाइयों से जब जब दमनात्मक कार्रवाई हुई है, आंदोलन तेज हुए हैं। तो सरकारों को भी अपनी इस बात को समझ लेना चाहिए कि ये रेसला वेसलाओं की जो बात है उससे आम कर्मचारी को आप डरा सकते हैं, कर्मचारी नेतृत्व तो कभी डिगे नहीं। राजस्थान का कर्मचारी बहुत मजबूत कर्मचारी है।
ये थे राजेंद्र राणा जी। इनका कुल मिला के बात यह है कि इनका साफ तौर पर कहना है कि नई कार्य समिति के अंदर कई जो चीज़ें जो पुराने समय में होती थी उनमें भी बदलाव आएगा और एक नए तरीके से सरकार को कर्मचारियों की जो आ, हम कह सकते हैं न्याय संगत जो मांगे हैं जो कई सालों से लंबित पड़ी है उसे मनवाने के लिए सरकारों को बाध्य करेंगे। और अब की बार एक नया नई जो चीज़ कर्मचारी संघ लेकर आएगा वो ये है कि सरकार के आखिरी सालों में नहीं, पहले दिन से ही, पहले साल से ही सरकारों को अपनी न्यायोचित मांगें मनवाने के लिए बाध्य करता हुआ कर्मचारी संघ नजर आएगा। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, Janta Darbar.